नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुंद और अभी हम मौजूद हैं दिल्ली सेंट्रल दिल्ली स्थित आईटीओ में, जो centre of Indian trade union का सेंट्रल ऑफिस है, सीआईटीयू का ऑफिस है, बीटीआर भवन, वहाँ पे, जहाँ जो सेंट्रल ट्रेड यूनियंस का ज्वाइंट फोरम है, उसने जो 12 Rat Miners थे जिन्होंने उत्तरकाशी फंसे टनल में फंसे इकतालीस मजदूरों की जान बचाई अपनी जान की बाजी लगाकर, उनके लिए एक सम्मान समारोह आयोजित किया, जिसमें दिल्ली के जो छः Rat Miners थे वो, उसके साथ साथ उत्तर प्रदेश के छः Rat Miners आए थे, वो भी पहुँचे थे। और हम हमने जैसे अपनी पिछली स्टोरी में आपको दिल्ली के छः Rat Miners की कहानी, वो किस हाल में रहते हैं, उनकी ज़िंदगी की अपनी क्या समस्याएं हैं, वो आपके सामने लेके आए थे। इसी तरीके से हम आज जो उत्तर प्रदेश के जो छः Rat Miners हैं वो किस हाल में जीते हैं, उनकी ज़िंदगियाँ किस तरीके के हैं, इसके अलावा इनके जो प्रोफेशन है, जो जो ये काम करते हैं, इसमें किस तरीके की असुरक्षाएँ हैं और ये पूरा काम कितना खतरनाक है और ये किस काम तरह से काम होता है, इस पर जो इनके एक्सपर्ट हैं इस क्षेत्र के वो और इसके अलावा मजदूर नेताओं से बात करी और उनकी सुरक्षा को लेके यहाँ पे चर्चा भी हुई। वो पूरी बातचीत सुनिए, ये क्या कहते हैं और जो उत्तर प्रदेश के छह Rat Miners हैं उनकी क्या कहानी है, उन्हीं की जुबानी सुनिए वो क्या कहते हैं।
ना भाई है हमारे, उनका फ़ोन आया था ना मोनू यहाँ पे इकतालीस आदमी फंसे हुए हैं और हमको काम का मौका मिल रहा है, तो एक काम कर, पांच लड़के लेके खुद एक खुद होके छः छः बंदे आ जाओ। हमारे पास गाड़ी भेजी थी, रात में एक बजे गाड़ी आई थी। मैं पच्चीस तारीख में निकला था यहाँ से, छब्बीस में पहुँच गया था वहाँ सुबह में ग्यारह बारह बजे।
सर पहले तो घर से जब जा रहे थे, घर वालों ने ही मना किया था कि आप ना जाओ। तो मेरी एक दिन पह, तीन दिन पहले बात हुई थी वकील भाई से, तो हमें मना कर दिया कि नहीं जाएंगे, रहने दो। उसके बाद अगले दिन फिर फ़ोन आता है रात को ग्यारह बजे कि आ जाओ। तो मैंने घर वालों से बोला तो मना कर दिया। मैंने पापा से बोला कि निकल जाएंगे अगर आप जाने दो। तो मैंने हमारा पाइप पुशिंग का काम है, हम पाइप डाल देंगे। तो बुजुर्ग हैं मेरे पापा, उन्होंने बोला अगर तुम निकाल सकते हो तो जाओ। उसके बाद हम वहाँ पे गए तो सर जाके देखा तो हमने पत्थरों में काम, मिट्टी में काम तो किया है, लेकिन पत, ये जो सरिया और स्टील में कभी नहीं किया सर।
बहुत मोटे मोटे सरिया थी, गार्टर्स थे, लेटिस गार्टर वगैरह थे, उसको काट के आगे बढ़ना बड़ा मुश्किल काम था हमारे। लेकिन हमारे लड़कों में एक जज्बा, एक मतलब जुनून था, उसको कैसे भी काट के, कैसे भी साफ करके जो दूसरे टनल से दूसरी तरफ है उन भाइयों को वापस लाना। और हमारे लड़कों ने बहुत मेहनत से काम किया, बहुत दिल लगा के काम किया। मतलब उन्होंने ये सोच रखा था हमें 24 घंटे काम कर रहा है नॉन स्टॉप, वो चाहे हमें एक दिन करना पड़े, चाहे दो दिन करना पड़े, चाहे चार दिन करना पड़े। तो मैं इसके लिए अपनी टीम को बेहद क्रेडिट देना चाहूँगा कि उन्होंने मेरा एकदम कहते ही साथ देने के लिए तैयार।
जो अगर मशीन चल रही थी और चला रहे थे तो उसकी वजह से हमें मौका नहीं दिया। तो हमें भी खुशी थी कि हमसे जल्दी ये कर देंगे तो और अच्छी बात है, निकल आए। लेकिन वो फेल हो गई थोड़ी सी अगर फंसने के बाद। बाकी हम हमने जो काम करा, हम ये नहीं कह रहे कि मशीन फेल हुई थी।
जैसे सांस रुक जाती थी, अंदर गर्मी लगती थी, फिर भी हम उसमें अंदर जाके करते रहे, क्योंकि इकतालीस ज़िंदगी ज़िंदगियाँ बचानी थी, उनके परिवार भी थे। तो जनून सा था सभी के, सब ये सोचते थे पहले मैं जाऊं अंदर उनके पास, पहले मैं जाऊं।
जब हमारे दो बंदे ने अंदर जाने का प्रयास करा तो आरम पार होने के टाइम पे तो हमको गोदी में उठा लिया था उन्होंने। कि हमें, हम तुमको क्या दे, मैं अपना माँ बाप का दर्जा दे, मैं क्या भगवान का दर्जा दे, मैं क्या अपने घर बच्चे को क्या दे मैं तुम्हें। हमने उनसे ये बोला, हमें कुछ नहीं चाहिए भाई, हम आपको लेना है, बाहर चलो हमारे साथ।
मेहनताना तो हज़ार पाँच सौ रुपये कमा लेते हैं, जो अगर काफ़ी मेहनत करें। इसमें हमारा कोई घंटा नहीं होता, बारह घंटे भी कर सकते हैं, पंद्रह भी कर लेते हैं, कभी आठ घंटे भी कर लेते हैं। इसमें हमारे उसमें कोई वो नहीं होता।
दिहाड़ी पाँच सौ सात सौ रुपये मान लो एक दिन।
और कितने दिन काम मिलता होगा?
काम तो ऐसा ही मिलता है, पाँच छः महीने चलता है काम तो टोटल। हाँ बरसात के टाइम में बंद हो जाता है।
ये काम नहीं हो तो मजदूर क्या
अपने मजदूरी करते हैं फिर हम।
क्या मजदूर?
यही बेलदारी है और कोई काम मिल जाता है उसे कर लेते हैं। और हमारे थोड़ी बहुत खेती है उसमें लग जाते हैं, भैंस हैं उसमें रहते हैं।
मजदूर के लिए वो भी बहुत बड़ा समय होता है सर। जब आदमी पूरे दिन आठ नौ घंटा काम करता है तो दूसरा आदमी पैसा देख के देता है कहनो इसे कैसे दूँ, उसको भी ये दबाना सोचता है पाँच सौ की झाड़ी है चार सौ ही दूँ इसे मैं।
ये तो ये तो मरने का ही काम है। हाँ जी, उम्र मेरी अठारह साल है। काम तो बहुत कड़ा लगता है पर करना पड़ता है पेट के लिए। नहीं करेंगे तो खाएँगे क्या?
कि हमें तो ना रन अप है ना कुछ है, किसी दिन मिट्टी की लैप्स होगी तो बस पचास किलो मिट्टी उसमें, पचास के जी मिट्टी आदमी को दाबने के लिए बहुत है उसके अंदर जिस काम कर रहे हैं। तो मुश्किल तो है, लेकिन क्या करें, और भी तो हमें कोई वो नहीं है, काम तो कुछ ना कुछ तो करना ही है।
विकास विकास तो नहीं है, उसमें पानी रोड टूटी पड़ी है, पानी भर रहा रहता है उसमें। हमने बोली भी थी कई जगह। स्कूल विस्कूल हैं, एक ही स्कूल भी है सरकारी, वैसे है स्कूल विस्कूल की तो सब सुविधा सही है। एक गाँव में सड़क वड़क जो उनमें टूटी पड़ी है, पानी भर रहा है, रास्ता नहीं है।
हमारा काम दिल्ली में ही चल रहा था, अब ये बंद हो गया थोड़ा। या के चक्कर में जो है आप काम कर रहे हैं हम ये। नहीं दिल्ली में काम चल रहा था हमारा तो। यही सीवर लाइन में गैस लाइन ये जो डल रही है इन्हें को काम करते हैं।
मुझे तो एक नाम मालूम था बस कि मेरा जैक पुशिंग का काम है, ट्रेंचलेस जिसे बोलते हैं। लेकिन कोई हुआ नाम, दो तीन नाम तो मैं नए सुन के आया हूँ। एक खोदा पार्टी और रेड माइनस तो मैं तुम सुन ही रहे हो, तुमने ही ये नाम दिए हुए हैं, हमें तो इन नामों का मालूम भी नहीं था।
इस टनल में जो रेस्क्यू किया है, जो ये rat hole miners ने जो काम किया है, उसकी अहमियत ये है कि ये दर्शाता है कि पश्चिमी हिमालय के जो पहाड़ हैं, बहुत नाजुक पहाड़ हैं। आप उसमें हथौड़ा मार टाइप की टेक्नोलॉजी, ब्लास्टिंग करना, बड़े-बड़े मशीनें लाटना, पहाड़ों को काटना, ये बड़े आपको नाजुक तरीके से करना चाहिए, ना कि बहुत ये ज़ोर से मतलब। और इस ये जो रेस्क्यू ऑपरेशन था वो यही दर्शाता है, जो बड़े-बड़े मशीन थे उनसे काम हो नहीं पाया। ऑस्ट्रेलिया के जो एक्सपर्ट वहाँ पे 12 दिन खड़े थे, उन्होंने ये कहा है कि जब ये लोग अंदर घुसे टनल में, तब तक the mountain was still moving, मतलब वो हिल रहा था। तो आप जितने बड़े मशीन ले जाओगे और वो ड्रिलिंग कर रहा है तो और हिलेगा। मुझे तो ये डर ये लग रहा था कि किसी भी टाइम ये बड़े बड़े मशीन को ले जा रहे हैं तो हो सकता है वो और दोबारा से कोलैप्स कर जाए।
जोशी मठ के अंदर भी क्रैक्स आ गए हैं, उससे वहाँ की जनता भी सुरक्षित नहीं है। तो विकास हो मगर आम जनता की जान माल की सुरक्षा भी साथ में सुनिश्चित करे सरकार।
आप पहाड़ में जाओगे आपको दिखेगा वर्टिकल कट है पहाड़ों में, तो वो लैंडस्लाइड फिर आएगा। ऑल वेदर रोड कहाँ से बचेगा? यही ऑल वेदर रोड पिछले साल मानसून के टाइम पे कम से कम आठ बार ये सड़क बंद हो चुके हैं। Definitely EIA would have said do this, do that, don't do this, don't do that. तो इन्होंने जानबूझ के बड़े प्रोजेक्ट को पचास टुकड़ों में बांट के ये दिखाया कि भाई ये एक प्रोजेक्ट नहीं है, there are many projects all less than hundred kilometre जिसमें कि ईआईए की ज़रूरत नहीं है। But this is just trickery, ये तो दुनिया को उल्लू बनाने वाली बात है।
चालीस मजदूर से माइग्रेंट वर्कर थे अलग अलग प्रदेश से आकर के, उनकी खुद की स्थिति क्या है? हम लोगों ने इन बारह लोगों से बात की तो पता लगा कि किराए के मकान में रहते हैं, अपने बच्चों को ठीक से पढ़ा नहीं पाते। क्यों नहीं पढ़ा पाते हैं? क्योंकि इनके पास बारह महीने काम नहीं है। जो सरकारी अलग अलग विभाग हैं जहाँ से इनको काम मिलता है, जैसे दिल्ली जल बोर्ड, वो जब उनका अंडरग्राउंड टनलिंग का काम चलता है तब इनको काम देते हैं, अदरवाइज़ इनको काम नहीं मिलता है। बरसात के महीने में ये लोग बेरोज़गार रहते हैं। तो ऐसे लोग जो दुनिया के अंदर जिन्होंने ऐसा कारनामा करके दिखाया, उनके खुद की ना वेतन सुनिश्चित है ना सामाजिक सुरक्षा। और दिल्ली सरकार ने ऐसे मजदूरों को, जो निर्माण मजदूर कल्याण बोर्ड है उसके अंदर रजिस्ट्रेशन तक नहीं है इनका। तो ये बड़ी हैरानी की बात है कि बड़े-बड़े क्लेम्स किए जाते हैं सरकारों के द्वारा, मगर बुनियादी स्तर पे देखा जाए तो ना इनका वेतन सुरक्षित ना सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित।
वेस्टर्न हिमालय में पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को पुनर् इसको रिव्यू किया जाए एंड प्रॉपर कैपेसिटी असेसमेंट कि इनकी क्षमता कितनी है सहने की वो किया जाए। उसके आधार पे रोड कंस्ट्रक्शन, इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन, इनके बिल्डिंग के कोड्स होते हैं तो वो कोड्स ठीक से बनाए जाएं और उसको सुपरवाइज करने के लिए भी एक एजेंसी वहाँ पे बनाए जाए जो देखे कि जो कोड बनता है वो लागू हो रहा है या नहीं।
हम लोगों ने मांग की है कि सरकार, केंद्र सरकार और राज्य सरकार इनका जो साहसपूर्ण कार्य रहा है इसके लिए इनको सम्मानित करे। हम दिल्ली सरकार से मांग कर रहे हैं कि दस लाख रुपए इनको दे, जिससे कुछ तो उनको राहत मिले, और केवल राहत नहीं मिलेगी, दूसरे मजदूरों को भी इससे एक सीख मिलेगी कि हम भी देश के लिए इस प्रकार का कुछ योगदान करें इंसानियत के नाते। और इन्होंने जो काम किया वो इन्होंने धर्म और जात को साइड में रख के इंसानियत के नाते काम किया।
मैं यही चाहता हूँ कि मेरे बच्चों के साथ साथ मेरे जैसे बहुत बच्चे हैं जो उन्हें अच्छी शिक्षा मिले।
बच्चे प्राइवेट है जिनकी फ़ीस हम दे नहीं पाते तो बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा ऐसे ही हैं।
हमें रोज़गार मिल जाए हमारे सभी भाई को मज़दूर भाई को।
ज़्यादा से ज़्यादा तो यही है, पहले तो हमारी तरफ़ कुछ सब मज़दूरों की तरफ़ को देखा जाए, क्योंकि हमें काम भी मिलता है तो इसमें ऐसा काम है ये हमारा कि टाइम से हमें पैसा भी नहीं मिल पाता कंपनियों से।
ये हमारे भारत की बहुत बड़ी त्रासदी है कि एक मिडिल क्लास तो मिडिल क्लास है, वो जीवन यापन कर रहा है, लेकिन एक जो मजदूर आदमी है वो मुश्किल से अपना पेट भर पा रहा है, जिसके कंधों पे पूरा भारत निर्माण हो रहा है, ये भारत चमक रहा है। तो मैं ये प्रधानमंत्री जी से अपील करना चाहूँगा कि मजदूर के हक के लिए, उन्हें उनका जीवन स्तर सुधारने के लिए उनके लिए कुछ ऐसी प्रोग्राम बनाया जाए जो उनका जीवन स्तर ऊपर उठे, उनकी एक परमानेंट इनकम हो जिससे वे अपने बच्चों को सही से पढ़ा सके, अपना सही से घर का खर्चा चला सके।
जैसा कि आपने सुना, अब पिछली स्टोरी में जैसे आपने देखा था जो हमारे खजूरी में जो छह Rat Miners थे उनकी कहानी, किस हाल में वो रहते हैं, किस बदहाली में अपना जीवन जी रहे हैं, कितनी आर्थिक और सामाजिक असुरक्षा के बीच अपना जीवन जी रहे हैं। इसी तरह का जीवन ये जो उत्तर प्रदेश के छह Rat Miners हैं, इनकी भी कहानियाँ उससे अलग नहीं है। उसी तरह की असुरक्षा काम को लेके और सामाजिक रूप से जिस परिस्थिति में रहते हैं, वो एक तरीके का सवाल इनके सामने भी बना हुआ है। इसके अलावा यहाँ जो आए, जो जो इस काम को जानने वाले एक्सपर्ट हैं, उन्होंने बताया किस तरीके के इस काम को और बेहतर तरीके से किया जा सकता था, साथ में जो विकास किस कीमत पे किए जा रहे हैं उसका भी सवाल यहाँ उठाया गया। इसके साथ साथ जो ये मजदूर हैं, इनकी अस, इनकी असुरक्षा कितनी बढ़ती जा रही है और इनके सुरक्षा उपाय के लिए जो कानून बने हैं उनको और मजबूत करने की ज़रूरत है। और पहले तो जो कानून है उनको और लागू करके इनके हक में और मजबूत मजबूती से कायम करने की ज़रूरत है, जो अभी तक नहीं हो पा रहे हैं। ये सवाल यहाँ उठे। इस तरह की और खबरों के लिए देखते रहिए न्यूज़ क्लिक। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।